तो अभी मैं मरोल में शॉप विजिट कर रहा हूं मैं अभी समिता कॉंप्लेक्स में हूं यह समिता कॉंप्लेक्स का गेट नंबर टू है यह टेलिफोन एक्चेंज रोड है एरपोर्ट रोड यहां से 50 मीटर पे वो नहर का शरकल है और यहां से ठीक 500 मीटर पे आपको कुरल और साकीनाका का सिगनल मिलेगा और यह पूरा समिता कॉंप्लेक्स है यह बिल्डिंग नंबर 13 है और यह बिल्डिंग नंबर 15 है तो यह बिल्डिंग में शॉप नंबर 4 देख रहे है बिल्डिंग नंबर 15 है शॉप नंबर 4 देख रहे है अपनी जो वैन आएगी वो सीध सीधा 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 जाएगी फिर ऐसे घूम के वह सेकेंड गेट से निकल जाएगा और पार्किंग के लिए अपने को ठीक अपन अंदर कर सकते हैं यह एकदम डैरेट रोड के टच में ही हैं यह अपना शॉप है कि यह टायर का यह शोरूम है इसमें स्टोरिज करके रखते हैं यह पूरा शॉप है यह उनका लाइक आफिस टाइप में बनाए हुआ है नीचे इसे लोखन टाइप में लगा के और यह पूरा अंदर का एरिया है इसमें कहीं भी पीलर नहीं है पूरा इस्टेट है उसको ओपन निकाल देंगे तो पूरा उम्टी उम्टी अपने को एरिया मिलेगा और यह पूरा 1100 स्क्वार फिट का एरिया है 1100 इसमें यह एक विंडो निकला हुआ है यह बड़ा सा पूरा शटेर है और इसकी हाइट जो है वह साड़े 9 फिट है अब पूरी हाइट 11 फिट इसकी हाइट है ग्राउंड से लेके ऊपर तक यह पूरा एरिया है और यह शॉप में पर्टिकुलर पानी का कनेक्शन नहीं है पानी का कनेक्शन वह कॉर्णर वाले शॉप में है तो अनर वह करके अपने को देंगे थ्री फेस लाइट इसमें अबलेवल है और नीचे यह कोटा फ्लोरिंग उन्होंने किया हुआ है इसकी जो व्रित की बात करेंगे वह 20 विट व्रित है वह कॉर्णर से लेके यह कॉर्णर तक लंबाई 55 विट है यहां पर अपनी पार्किंग रहेगा और यहां से अपना वेन टर्न होके फिर वह दूसरे गेट से बाहर निकल जाएगा और यह पुरा में गेट है जहां से हम इंटरी एक्जिट करेंगे यह शॉप्स है यह भी शेटर है अपना यह विंडो अपना है तो यह दोनों यहां से वेंटिलेशन कर सकते हैं अगर हम में शेटर से नहीं कर रहा है बेक साइड में दूसरा शॉप है तो पीछे कुछ नह कर पाएंगे